तो गाइज़ हम लोग जा रहे हैं अभी मेरे ससुर के घर। मेरे मैडम, मेरी वाइफ पीछे बैठी हुई है कैमरा लेकर के, मतलब मेरे फ़ोन लेकर के, और बोले कि चलो यूट्यूब फ्रेंड्स को दिखाते हैं हमारे गांव के नज़ारे सब। तो बाइक चला रहा हूँ और पीछे मैडम जी वीडियो बना रही है। देखिए गांव के नज़ारे। अभी देखिए यहाँ पर खेती नहीं हुआ है, ख़त्म हो चुका है, इसीलिए थोड़ा सा वीराना दिखता होगा। लेकिन ये जब खेती होती है, मैं कभी वीडियो बनाऊंगा इसका। बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही ग्रीन, इधर हर तरफ ग्रीन दिखता है। और गाइस आप लोग सोचते होंगे यार वीडियो क्यों नहीं आ रही है, मतलब वो काउंटडाउन वाली। यार मैं थोड़ा बिज़ी रहता हूँ, इसीलिए बना नहीं पाता। दो चार दिन लगेंगे, शायद कल परसों में मैं डाल दूँगा, कल परसों तक आ जाएगी वीडियो। और मूवीज़ ज़्यादा मिलती नहीं है, इसलिए भाई माफ़ करना यार, मूवीज़ बहुत डिफ़िकल्ट होती है ढूंढना, और नई मूवी नहीं आ रही है। जब भी अच्छी मूवी आती है वो डिलीट हो जाती है, तो समझा क्या यार। और लिंक एक्सपायर होने का मतलब होता है कि कॉपीराइट या कुछ भी इश्यू की वजह से वो डिलीट हो जाती है बहुत जल्दी। तो मेरा इसमें कोई भी हाथ नहीं है यार। मैं चाहता हूँ आप हमेशा अच्छा मूवी देखें, हमेशा अवेलेबल हो, लेकिन वो डिलीट हो जाती है तो मैं क्या करूँ उसमें। और ये देखिए गांव है तो टूटा फूटा जगह तो मिलेगा ही, रोड उतना सही नहीं है लेकिन फिर भी है, चलता है। तो ये है नज़ारा, देखो ग्रीन। तो भाई लोग देखिए आप लोग कितना खूबसूरत है, है ना। तो ये मेरा ससुर का गांव है, मैं गया था कल। और जैसे कि आप लोग रिक्वेस्ट कर रहे थे भाई एक वीडियो बनाओ जिसमें बारिश हो रही होती है आप लोग के घर के पास, जब बारिश होएगी तब आप वीडियो बनाएंगे। तो ये वीडियो मेरी वाइफ ने बनाई है। और देखिए बिजली चमक रही है फिर भी, अब अभी देखेंगे आप लोग, बिजली चमक रही है फिर भी, देखिए बिजली चमक रही है फिर भी वो वीडियो बनाई है। उसके लिए एक लाइक तो ज़रूर बनता है यार, है ना। तो इधर से डांट पड़ रही है उसे, मेरे इन लॉज से, उनके पापा मम्मी सब डांट रहे हैं कि अरे यार बिजली चमक रही है, बंद कर फ़ोन को। लेकिन फिर भी वो रिकॉर्डिंग कर रही है आप लोग के लिए, सिर्फ आप लोग के लिए। तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा, ठीक है ना। तो देखिए, एंजॉय करिए गांव का नज़ारा बारिश के मौसम में, बहुत ही बढ़िया लगता है। लेकिन हम लोग खुले में मैं दिखा सकता था, लेकिन बिजली हो रही है और तेज़ बारिश भी, तो ऐसे में मुमकिन नहीं है बाहर जाना। तो दरवाजे के पास से देख लीजिए आप थोड़ा सा।
तो गाइज़ ये मैंने मेरी गांव दिखाने की कोशिश की है, उम्मीद है आपको पसंद ये होगी। तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए स्टे हेल्दी।